नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Tax Mantra. और हर बार की तरह हम इस शो में इस बार एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो कि आपकी काफ़ी मदद करेगा आपको टैक्स से जुड़े निर्णय लेने में और आपकी टैक्स बचाने में, टैक्स प्लानिंग में भी हम आगे मदद करेंगे। सवाल अगर आपके हैं कुछ तो वो हमसे पूछिए। मेल आईडी लगातार आपकी स्क्रीन पर फ्लैश होती रहेगी। आप ये शो लाइव भी देख सकते हैं यूट्यूब पर, अगर वहाँ पर आपके कुछ सवाल हैं तो वही पूछिए। और सोशल मीडिया हैंडल पर भी हम हैं, व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक के जरिए भी आप अपने सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। अब आज हम चर्चा करेंगे प्रॉपर्टी पर होने वाले कैपिटल गेन के बारे में और उस पर टैक्स के नियम क्या हैं, इस पर हम आगे चर्चा करेंगे। क्योंकि हम देखते हैं कि कई लोग रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी यानी घर में निवेश करना पसंद करते हैं। वो पहली बार छोटा घर खरीदते हैं, उसके बाद वो घर बेचकर बाद में फिर नया घर भी, नया बड़ा घर भी खरीदते हैं। इसके अलावा काफ़ी लोग प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री का बिजनेस ही करते हैं। तो यहाँ पर होने वाला जो भी आपको फ़ायदा होता है उस पर उसको कहते हैं कैपिटल गेन। और कैपिटल गेन पर कुछ टैक्स के नियम भी हैं, वहाँ पर आपको कुछ टैक्स भी देना पड़ सकता है। तो अगर आप किसी भी तरह की प्रॉपर्टी में खरीद बिक्री कर रहे हैं या फिर निवेश कर रहे हैं तो फिर ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि उस पर टैक्स कितना लगेगा और टैक्स किस तरीके से प्लान किया जा सकता है, बचाया जा सकता है किन किन तरीकों से, ये भी आज हम इस शो के ज़रिए, इस चर्चा के ज़रिए समझने की कोशिश करेंगे। और इसमें हमारी मदद करेंगे जाने माने टैक्स एक्सपर्ट और C A Sunil Garg ji. Sunil ji, thank you so much E T Now Swadesh को समय देने के लिए। और हमेशा की तरह आपके जो भी पॉइंट ऑफ व्यू होंगे, आपके इनपुट्स होंगे, वो हम काफ़ी ध्यान से सुनते हैं, समझते हैं और हमारे दर्शक उन पर इम्प्लीमेंट भी करते हैं। उसके बाद हमें काफ़ी सारे सवाल भी उससे रिलेटेड मिलते हैं। तो आज का ये जो टॉपिक है ये काफ़ी हॉट टॉपिक है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि एफ I twenty four में मैं कहीं पढ़ रही थी, वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस में जो आंकड़ा निकल कर आया घर खरीदने का, वो पिछले दस साल के ऊपरी स्तर पे था। डिमांड तो है ही हाउसिंग को लेकर, और भारतीयों को तो दो चीज़ें, अगर दो एसेट्स की बात करें तो रियल एस्टेट और गोल्ड, इन दो चीज़ों में निवेश करना हमेशा से ही हिस्टोरिकली उन्हें काफ़ी पसंद रहा है, उनको फ़ायदेमंद भी लगता है। तो इसमें हम समझना चाहेंगे कि फिर टैक्स से जुड़े नियम क्या हैं। और पहला सवाल तो यही होगा कि अगर किसी के पास मकान या फ्लैट है और अगर वो उसको बेचकर नया मकान या फ्लैट लेते हैं तो फिर टैक्स के नियम क्या हैं, और बिक्री के बाद फ्लैट या मकान नहीं लेने के बजाय अगर वो कोई प्लॉट खरीदते हैं तो फिर टैक्स कितना देना पड़ सकता है।
देखिए पूजा जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि हर मिडिल क्लास फैमिली का एक सपना होता है कि एक घर अपना हो।
ऐसे गोल्ड के लिए आपने कहा कि दोनों ये जो ऑप्शंस हैं बड़े अट्रैक्टिव हैं। सोना आपके पहनने के काम भी आता है और इन्वेस्टमेंट के काम भी आता है, और मकान का सपना हर भारतीय परिवार का होता है और वो इन्वेस्टमेंट का, निवेश का भी बहुत बड़ा जरिया होता है। लेकिन टैक्स के नियम बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, और सरकार पिछले दो तीन साल से सोच रही है कि हम इसको सरलीकरण कर दें। तो सबसे पहले तो इस शो के माध्यम से अपनी माननीय वित्त मंत्री जी को मैं कहना चाहूंगा, जब अगले महीने अपना बजट पेश करें तो कैपिटल गेन के नियमों पर विशेष ध्यान दें। अब सवाल ये उठा कि मैंने एक मकान बेच के दूसरा मकान खरीद लिया, जैसे आपने कहा था छोटा मकान बेच के बड़ा मकान खरीद लिया, या मैंने एक फ्लैट बेचा उसके बदले मैंने प्लॉट खरीद लिया, तो टैक्स के नियम क्या है? तो सबसे पहले तो आप मान लीजिए कि टैक्स के नियम आपके होल्डिंग पीरियड पर डिपेंड करते हैं कि आपने पुरानी एसेट कितने साल तक होल्ड की थी। अगर आपने दो साल तक पुराना मकान या फ्लैट या अपना पुश्तैनी मकान होल्ड किया था दो साल से ज्यादा, तभी उसका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन माना जाता है और तभी आप दूसरे मकान लेने पे आपको छूट मिलती है। अगर दो साल से पहले दो साल से पहले लिया हुआ फ्लैट मकान आपने बेच दिया तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की श्रेणी में आता है, उसके आगे निवेश करने पर कोई छूट नहीं मिलती है। एक बात तो आपको ये याद रखनी है। दूसरी बात, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर टैक्स का नियम बीस परसेंट का है, इंडेक्सेशन आपको मिलता है। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पर आपके नॉर्मल रेट लगता है। तीसरा सवाल, मेरे पास एक मकान है, मैंने उसको बेचा, दूसरा मकान ले लिया, तो टैक्स के नियम क्या है? सरकार ने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए कि हाउसिंग में निवेश बढ़े तो आपको विशेष छूट दी है, लेकिन उस छूट के साथ बहुत सारी शर्तें लगा दी हैं। शर्त नंबर एक, आपने अगर एक मकान बेचा, उसके बदले आपने दूसरा मकान खरीदा, तो आपको सरकार ने कहा है कि एक साल पहले आपने खरीदा हो या दो साल बाद तक आप खरीद सकते हैं या तीन साल तक बनवा सकते हैं, तो आपको मकान की चौवन धारा में वो छूट मिल जाती है निवेश करने पर कैपिटल गेन की। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि मेरे को तो रिटर्न भरनी है इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को, मान लीजिए तेईस चौबीस मैंने कोई मकान बेचा और मुझे आप कह रहे हैं कि दो साल में बना लीजिए या तीन साल में बना लीजिए, तीन साल में कंस्ट्रक्ट कर लीजिए, तो आम आदमी बड़ी गलती करता है पूजा, बहुत गलतियां हम देखते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में। इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस के पहले आपको एक कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम खोलकर उसमें पैसा जमा करवाना पड़ेगा अगर आपने अभी तक मकान नहीं लिया। यानी अगर आपने फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस मार्च चौबीस से पहले कोई मकान बेचा है और आपको अभी समय तो दो साल का है, लेकिन इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को चूंकि आपकी रिटर्न ऑफ इनकम जानी है तेईस चौबीस फाइनेंशियल ईयर की, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की, तो उससे पहले या तो आप मकान खरीद लीजिए या प्लॉट खरीद लीजिए, या आपको कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा जमा करवा के तब उसकी छूट मिलती है, वरना छूट नहीं मिलती है। लोग क्या करते हैं, पैसे को सेविंग अकाउंट में रखते हैं या भूल जाते हैं या फिर एक साल बाद मकान लेते हैं, उनको छूट नहीं मिलती है, उनको बड़ा नुकसान हो जाता है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। और दूसरी बात, जो मकान आप खरीदेंगे नया वाला, उसको अगले तीन साल तक नहीं बेचना है। अगर आपने अगले तीन साल तक उसको बेच दिया तो फिर आपको जो कैपिटल गेन की छूट मिली थी वो आपको नहीं मिलती है। अब आपने पूछा कि अगर मैंने मकान बेच के प्लॉट खरीद लिया तो क्या होगा? बिल्कुल खरीद लीजिए। मैंने बताया दो सिचुएशन है। आपने इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से पहले खरीद लिया तो आपको छूट मिल जाएगी। इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक आप कोई प्लॉट नहीं खरीद पाते हैं तो कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा करवाइए। लेकिन एक शर्त आपको जरूर पूरी करनी है कि आपको तीन साल के अंदर अंदर उसको कंस्ट्रक्शन करना है, उसको रेजिडेंशियल हाउस में कन्वर्ट करना है। और रेजिडेंशियल हाउस का मतलब ये नहीं होता है कि आपने खाली एक मकान बन, एक कमरा बना दिया, एक छोटा सा आपने बाउंड्री वॉल कर दी, नहीं जी, वो एक ड्वेलिंग यूनिट होना चाहिए, यानी उसमें एक रूम हो, उसमें किचन हो, उसमें बाथरूम हो, उसमें बिजली का कनेक्शन हो, लिविंग कंडीशन वाला आपको घर बनाना है। हमने बहुत सारे केस देखे हैं जहां पर लोग गलतियां करते हैं और तीन साल बाद उनको टैक्स देना पड़ता है। आज डिपार्टमेंट बहुत तेज है, बहुत सख्त है और बड़ी इंफॉर्मेशन के पास में है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपने प्लॉट लिया तो आपको तीन साल के अंदर कंस्ट्रक्शन करनी बड़ा जरूरी है, एक ड्वेलिंग यूनिट की कंस्ट्रक्शन के साथ, अप्रूव्ड मैप के साथ।
ठीक है, तो इन बातों का ध्यान रखिए आप। और काफ़ी अच्छे तरीके से सुनील जी ने ये भी समझाया है कि इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस के पहले, यानी कि जब रिटर्न फाइल करने के पहले अगर आप कुछ प्लानिंग कर रहे हैं प्रॉपर्टी खरीदने का या निवेश करने का, तो फिर आपको क्या करना चाहिए इसका भी आप ध्यान में रखिए। और ये भी गलतियां जो लोग करते हैं कि प्लॉट खरीद लेते हैं मकान या फ्लैट बेचने के बाद, तो अगले तीन सालों में आपको आ, उसकी भी तैयारी करवा लेनी चाहिए, वरना वहाँ पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट बात थी। आ, सुनील जी, क्योंकि आपने बजट की बात अब छेड़ी है, मैं थोड़ा आखिरी में पूछना चाह रही थी, लेकिन अब क्योंकि शुरुआती चर्चा में ही बजट आ चुका है और हम देख रहे हैं कि तैयारियां ज़ोरों शोरों से हो रही हैं, वित्त मंत्री वित्त मंत्रालय के जो भी बड़े ऑफिशियल्स हैं वो क्वारंटाइन में जा चुके हैं, सारे सेक्टर्स के साथ बातचीत चल रही है, हाई लेवल मीटिंग्स हो रही हैं बजट को लेकर। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस बार बजट में? कैपिटल गेन तो आपने कहा ही, क्या कुछ अनाउंसमेंट और हो सकता है? क्योंकि आपके तो सर्कल में चर्चा भी हो रही होगी काफ़ी कुछ, तो किस तरह की एक्सपेक्टेशन करना चाहिए अगर कैपिटल गेन या प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ हम एक्सपेक्ट करें तो?
पूजा, हमने वित्त मंत्री जी को एक विश लिस्ट भेजी है और जो बहुत जरूरी विश लिस्ट है जिसको शायद पिछले बजट में वित्त मंत्री जी नहीं कर पाई थी। सबसे पहले तो मिडिल क्लास फैमिलीज को राहत देने की बहुत जरूरत है, सैलरीड एम्प्लॉइज को राहत देने की बहुत जरूरत है। देखिए, आपने सात लाख तक इनकम को एग्जाम कर दिया, लेकिन जैसे ही आप सात लाख क्रॉस करते हैं आपको पूरी इनकम पर टैक्स देना पड़ जाता है। तो इसलिए वो अपने आप को ठगा सा महसूस करते हैं कि ये छूट हमारे किसी काम की भी नहीं है। और आज की डेट में, आज के जमाने में किसी भी मिडिल क्लास फैमिली की इनकम अगर लाख रुपए महीने है तो वो अपने खर्चे ही चला पाता है, लेकिन उसको पूरा टैक्स देना पड़ता है। तो इस पर आपको राहत देने की जरूरत है। और दूसरा, हम हमेशा कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट इतनी बुरी चीज नहीं है।
आप इन्वेस्टमेंट्स को भी दायरे में डाल दीजिए, उसको किसी भी तरीके से नए रिजीम में भी आप लेके आइए। और तीसरी बात, कैपिटल गेन के नियमों को, क्योंकि आज आम आदमी भी, मिडिल क्लास फैमिली भी या तो शेयर्स में इन्वेस्ट कर रहा है या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहा है, या कोई वो गोल्ड के ई टी एफ बॉन्ड्स ले लेता है, या जैसे मैंने बताया कि मकान के फ्लैट की परचेज सेल वो करता है, या कोई पुश्तैनी मकान उसको मिलता है, उसको लेकर नियम बहुत सख्त है। Long term, short term, carry forward, और फिर उसके बाद में आपने एक मकान बेचा तो आप केवल दो मकान ले सकते हैं। अब मान लीजिए किसी फैमिली में तीन बच्चे हैं, एक बुजुर्ग चाहता है कि मैं उसको बेचकर तीन ले लूं, उसकी आपने छूट खत्म कर दी है, यानी आपने कॉम्प्लिकेट कर रखा है, इसको सरलीकरण करने की जरूरत है। इसी तरह से आपने शेयर्स में, अब डेट फंड में आपने कह दिया कि आप छत्तीस साल के बाद, छत्तीस महीने के बाद भी अब डेट फंड जो होगा वो शॉर्ट टर्म ही होगा, यानी उसमें जो ब्याज लगेगा तीन तीन साल के बाद भी अगर डेट फंड को बेचेंगे एक अप्रैल तेईस के बाद में, तो आपको पूरा पूरा टैक्स उस पर देना पड़ेगा, पूरे रेट पे तीस परसेंट के स्लैब पे देना पड़ेगा। तो ये तरह के नियम जो है वो कंफ्यूज करते हैं। अब चूंकि आम आदमी इसमें इन्वॉल्व है, आम मिडिल क्लास फैमिली इन्वॉल्व है, तो उसको राहत देने की जरूरत है। और दूसरा, दस लाख के स्लैब के बाद एक साथ आपका जो स्लैब बढ़ता है तीस परसेंट का पुराने रिजीम में, और पंद्रह लाख के बाद में फिर तीस परसेंट पुराने रिजीम में बढ़ जाता है, तो उस पर भी ध्यान देने की जरूरत है। और मुझे लगता है कि इस बजट में शायद मिडिल क्लास फैमिलीज को, जो बीस पच्चीस लाख रुपए तक के ग्रुप वाले लोग हैं, उनको कुछ राहत सरकार जरूर देगी।
बिल्कुल, तो ये कुछ राहत एक्सपेक्ट कर तो रहे हैं हम, रिपोर्ट्स में तो आ रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि इस बार मिडिल क्लास के लिए और सैलरीड इनकम के लिए कुछ बेहतरीन घोषणाएं हों। ये तो वैसे हम हर बार एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन इस बार वाकई ये चीज़ एक्सपेक्ट की जा रही है क्योंकि अब न्यू टैक्स रिजीम आ रही है, उसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए भी सरकार कुछ और कदम उठा सकती है। आ, आप ध्यान रखिए, आज जो हम चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि अभी बजट भी आएगा, बजट में शायद कुछ नियम चेंज हो सकते हैं, नए नियम आ सकते हैं, तो जो भी हम आपको आज जानकारी देंगे वो इस चीज़ को ध्यान में रख के देंगे और उसी में फिर आपको आगे प्लानिंग करनी है। चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। आ, ये हमने रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी की बात की, अगर काफ़ी लोग कमर्शियल प्रॉपर्टी में भी खरीद बिक्री और निवेश करते हैं, तो यहाँ पर कमर्शियल प्रॉपर्टी अगर बेचकर ऑफिस या शॉप खरीदी तो फिर टैक्स के नियम कैसे हैं?
नहीं, अगर आपने कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी, मान लीजिए आपने कोई शॉप है, आपका कोई ऑफिस है, आपने उस दुकान को बेचकर आपने दोबारा दुकान, मकान या फैक्ट्री खरीद ली है, तो आपको कोई छूट नहीं मिलती है, कोई कैपिटल गेन में छूट नहीं मिलती है। हाँ, आपने कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी बेच के रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी खरीद ली तो आपको धारा चौवन एफ सरकार ने दी है, उसमें छूट मिल जाती है। लेकिन आपको ध्यान रखना है उसके नियम थोड़े से डिफरेंट हैं, थोड़े से अलग हैं। उसमें सबसे बड़ी कंडीशन तो ये है कि आपको एक से ज्यादा मकान आपके पास में नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास पहले दो मकान है और आपने कोई कमर्शियल ऑफिस बेच के आपने सोचा कि मैं एक फ्लैट और खरीद लूं निवेश के पर्पज से, तो आपको छूट नहीं मिलती है। पहले वाले में सिचुएशन नहीं थी, आपने दो एक दो एक फ्लैट बेचा, आपने दूसरा तीसरा फ्लैट भी खरीद लिया, तब भी आपको छूट मिल जाती थी। लेकिन अगर आपने कमर्शियल प्रॉपर्टी बेच के दूसरा फ्लैट भी खरीद लिया तो आपको छूट नहीं मिलेगी। आपको ये बात का ध्यान रखना है। और दूसरा फर्क ये होता है कि आपको रेजिडेंशियल हाउस बेचने में खाली कैपिटल गेन जो प्रॉफिट होता है वही आपको इन्वेस्ट करना होता है। अगर कमर्शियल प्रॉपर्टी बेच के आप रेजिडेंशियल हाउस या रेजिडेंशियल प्लॉट खरीद रहे हैं तो पूरा सेल कंसिडरेशन, जितना पैसा आपको मिला उस कमर्शियल प्रॉपर्टी से, वो पूरा का पूरा इन्वेस्ट करना पड़ता है। और तीसरा जो है, आप बॉन्ड्स खरीद सकते हैं, उसमें नियम है पचास लाख तक के बॉन्ड्स आप ले लीजिए, आपको छूट मिल जाएगी।
जी जी आ, अगला सवाल मेरा यही था, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसा करते हैं और मुझे भी पर्सनली एक सवाल पूछे गए थे कि मान लीजिए हमने कोई प्रॉपर्टी बेची, उससे एक अच्छा खासा पैसा आया, अब वो जो कैपिटल गेन का अमाउंट है, जो मुनाफा हो रहा है, अगर उसको दूसरे प्रॉपर्टी या फ्लैट में लगाने की बजाय हम किसी कहीं पर निवेश कर कर लें या किसी सरकारी बॉन्ड में, सरकारी स्कीम में निवेश कर लें, तो कहाँ कहाँ पर फ़ायदा उनको मिल सकता है और फिर क्या वहाँ पर इनकम टैक्स छूट मिलेगी?
पूजा, इसमें भी ध्यान देने वाली बात है कि नियमों में परिवर्तन कर दिया है वित्त मंत्री जी ने। पहले होता था कि कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट आप बेचो, आप शेयर्स बेचो, आप प्रॉपर्टी बेचो, आप गोल्ड बेचो, लोग गोल्ड बेच के भी बॉन्ड्स ले लिया करते थे। धारा fifty E fifty four E C में पचास लाख तक की लिमिट है, आप बॉन्ड्स ले सकते थे। लेकिन अब उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया है, आप गोल्ड बेच के बॉन्ड नहीं ले सकते, शेयर बेच के बॉन्ड्स नहीं ले सकते छूट पाने के लिए। हाँ, आपने कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी बेची हो, रेजिडेंशियल हाउस बेचा हो, कमर्शियल ऑफिस बेचा हो, खाली प्लॉट बेचा हो, आपने लैंड बेची हो, तो आप पचास लाख रुपए तक, मैक्सिमम लिमिट है पचास लाख, उससे ज्यादा आप उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकते। और जो दूसरी कंडीशन है इसमें जो खतरनाक है, जो अक्सर लोग गलतियां करते हैं, लोग सोचते हैं कि हमें रिटर्न भरने से पहले बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना है। मान लीजिए आपने पिछले साल जून दो हज़ार तेईस में आपने बॉन्ड्स प्रॉपर्टी बेची थी, आपको बॉन्ड्स खरीदने थे, तो उसके लिए इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक का इंतजार आप नहीं कर सकते हैं। आपको छह महीने के अंदर बॉन्ड्स खरीदने होते हैं। छह महीना from the date of sale, six month तक आपको बॉन्ड्स खरीदने होते हैं। साल निकल जाता है, लोग बॉन्ड्स नहीं खरीद पाते हैं और लोग गलतियां कर जाते हैं और सोचते हैं कि मुझे छूट मिलेगी। जैसे रेजिडेंशियल हाउस को आपको दो साल और तीन साल का टाइम है, लेकिन बॉन्ड्स में केवल छह महीने का टाइम है, छह महीने के अंदर आपको खरीदना पड़ता है। तीसरी बात, बॉन्ड्स आपको कौन से खरीदने हैं? कोई भी बॉन्ड्स नहीं खरीद सकते आप, जो सरकार ने नोटिफाई कर रखे हैं उस सेक्शन में।
हम्म
जैसे रूरल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के बॉन्ड्स हैं, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन के बॉन्ड्स हैं, एन एच आई के बॉन्ड्स हैं, वही बॉन्ड्स आप खरीद सकते हो। और तीसरी बात, उसमें पांच साल का लॉक इन पीरियड है। पहले तीन साल हुआ करता था, सरकार ने बढ़ा के पांच साल कर दिया। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, लोग जो फिर गलती करते हैं कि जो उस बॉन्ड्स पर ब्याज मिलता है, लोग समझते हैं कि वो टैक्स से फ्री है। बिल्कुल टैक्स से फ्री नहीं है जी, उस पर पूरा टैक्स आपको देना पड़ेगा। पचास लाख की लिमिट, पांच साल का लॉक इन पीरियड और टैक्सेबल ब्याज, ये आपको ध्यान रखना और छह महीने के अंदर आपको इन्वेस्ट करना।
ओके, ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको नोट कर लीजिए, सुन लीजिए। पाँच साल का लॉक इन है, पचास लाख की लिमिट है, गवर्नमेंट बॉन्ड होना चाहिए और इंटरेस्ट पर तो ब्याज आपको दे, इंटरेस्ट जो ब्याज मिल रहा है उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो इन सब बातों का ध्यान में रखिए और उसके बाद अपने जो भी गेन हो रहा है उसको आ, सही तरीके से प्लान करिए निवेश करने में। एक और सवाल था अभी डिस्कशन के दौरान ही मेरे मन में आया, लेमैन कोई है उसको नहीं पता कि कैपिटल गेन यहाँ पर कैलकुलेट कितना कैसे हो रहा है, कितना मुनाफा उनको एक्चुअली हो रहा है, कितना वहाँ पर उनको टैक्स देना पड़ रहा है, कितना उन पर टैक्स बन रहा है, इसका कैलकुलेशन काफ़ी लोग कई बार नहीं कर पाते हैं। तो क्या इसके लिए किसी फाइनेंशियल एक्सपर्ट की मदद उनको ले लेनी चाहिए? किस तरीके से वो अपना कैपिटल गेन कैलकुलेट करें, क्योंकि काफ़ी बार प्रॉपर्टी बहुत पहले की होती है, पुरानी कोई प्रॉपर्टी या प्लॉट उनके पास होता है, उनको नहीं पता होता, प्रॉपर पेपर या दाम कई बार उनको नहीं पता होते हैं, तो ऐसे में वो क्या करें, किसकी मदद लें?
बड़ा अच्छा सवाल पूछा आपने पूजा। बहुत सारे लोग पुश्तैनी जमीन उनके पास पड़ी होती है, जो गिफ्ट में आ गई, अपने दादाजी से आ गई, फोर फादर से आ गई, कहीं रिलेटिव से आ गई है। तो सरकार ने नियमों को सरलीकरण करने के लिए क्या कहा था कि अगर आपने एक अप्रैल दो हज़ार एक से पहले की कोई प्रॉपर्टी आपके पास है, या तो आपने खरीदी हो या आपके फोर फादर ने खरीदी हो, आपकी फैमिली ने खरीदी हो, जो आपके पास आ गई है और आपको उसकी कॉस्ट नहीं पता, वैल्यू नहीं पता, तो एक अप्रैल दो हज़ार एक की फेयर मार्केट वैल्यू आप करवा लीजिए उसको, जो भी उसका सर्कल रेट है वहां पे वो आप निकाल लीजिए। और आपको अगर आज तेईस चौबीस में बेचनी है तो उसका इंडेक्सेशन आपको सरकार ने दिया है, तो साढ़े तीन सौ के आसपास तीन सौ तिरसठ का इंडेक्स है, तो तीन सौ तिरसठ है, सौ रुपए की चीज तीन सौ तिरसठ की मान ली जाएगी, थ्री पॉइंट सिक्स थ्री से आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। अब आपने पूछा कि ये क्योंकि नियम बहुत इसके कॉम्प्लिकेटेड है, सख्त तो नहीं कहूंगा पर कॉम्प्लिकेटेड बहुत है कैपिटल गेन के, तो दो तरीके हैं। एक तरीका तो यह है कि आप इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जाइए, वहां पर इनकम टैक्स का कैलकुलेटर है, उस कैलकुलेटर में अपनी फिगर डाल दीजिए, वो आपको कैलकुलेशन करके दे देगा। वरना आप अपने किसी फाइनेंशियल या Tax Expert से जाके मिल लीजिए, क्योंकि छोटी गलती बहुत महंगी पड़ती है इस केस में, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है।
बिल्कुल, तो इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए, किसी एक्सपर्ट की मदद लीजिए अगर आप नहीं कर पा रहे तो, क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशन का है, इंडेक्सेशन की बात हो रही है, आ, कोई पुरानी ज़मीन अगर कुछ प्लॉट आपके पास पड़े हैं तो इस तरीके से आप उसका कैपिटल गेन कैलकुलेट कर सकते हैं। एग्रीकल्चर जो ज़मीन होती है उसे लेकर भी काफ़ी कुछ सवाल हमें आते रहते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों का मानना है कि उसमें कोई किसी तरह का टैक्स नहीं लगता, हर चीज़ से एग्जेम्प्ट है। क्या नियम है capital gain tax में एग्रीकल्चरल जो भूमि है उसको लेकर?
ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन लोगों के दिमाग में है कि एग्रीकल्चर लैंड से इनकम होने वाली सारी की सारी एग्जेम्प्ट होती है।
हम्म
कृषि से होने वाली खेती की इनकम एग्जेम्प्ट होती है, लेकिन कृषि भूमि को बेचकर होने वाली इनकम एग्जेम्प्ट सब केस में नहीं होती है।
अगर आपकी जमीन रूरल एग्रीकल्चर लैंड है, यानी आप किसी मेट्रो शहर में रह रहे हैं, दिल्ली, बॉम्बे, बेंगलोर, जो कि वहां पे नोटिफाइड शहर है जिसकी आबादी दस लाख से ज्यादा है, ऐसे किसी शहर में रह रहे हैं तो आपके शहर के बाद का आठ किलोमीटर का एरिया भी अर्बन एग्रीकल्चर लैंड में आता है, यानी उसमें खेती तो हो रही है, आपकी जमीन शहर के अंदर है, आप खेती कर रहे हैं, वो एग्रीकल्चर लैंड है, उसका म्यूटेशन भी एग्रीकल्चर लैंड से चढ़ी हुई है, लेकिन अगर वो आठ किलोमीटर के दायरे में दस लाख की आबादी के शहर के, तो उसको बेचने पर पूरा capital gain tax देना पड़ता है। इस बात को ध्यान लीजिए, चाहे वो एग्रीकल्चर लैंड ही क्यों ना हो। हाँ, उसको बेच के आप दूसरी एग्रीकल्चर लैंड ले लीजिए, सरकार ने आपको एक छूट दे दी है कि आप एग्रीकल्चर लैंड बेचिए, एग्रीकल्चर लैंड ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। या आप एग्रीकल्चर लैंड बेच के चौवन में एफ में चले जाइए, जहां आप दूसरा मकान ले सकते हैं, लेकिन कंडीशन यही रखनी है ध्यान आपको, एक से ज्यादा मकान आपके पास नहीं होने चाहिए, क्योंकि वो चौवन में छूट नहीं मिलती है, चौवन एफ में जाके मिलती है। अगर आप मकान में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको चौवन एफ में एक से ज्यादा मकान नहीं होना चाहिए, आप छूट क्लेम कर सकते हैं। और तीसरी बात, आप बॉन्ड्स ले सकते हैं पचास लाख रुपए तक।
राइट, तो ये हैं एग्रीकल्चर लैंड से जुड़े नियम, इनका भी ध्यान रखिए। ज़रूरी नहीं कि अगर अगर आपके पास एग्रीकल्चर लैंड है तो हर तरीके से आपको छूट मिल रही है, वहाँ पर भी आपको कुछ टैक्स देना पड़ सकता है। कुछ कुछ जगह पर एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन कहीं कहीं पर आपको टैक्स देना पड़ सकता है। वो टैक्स बचा कैसे सकते हैं ये भी हमने आपको बताया। चलिए अब कुछ दर्शकों के सवाल भी शामिल कर लेते हैं और एक सवाल हमें आया है आ, सुधीर जी का, और यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि इन्होंने इनको ईसॉप मिला हुआ था कंपनी से और उसको निकालकर इन्होंने अपने लिए मकान लिया है, फ्लैट लिया है। तो यहाँ पर टैक्स के नियम या कितना टैक्स उनको देना पड़ सकता है, ये इनका सवाल है। सुनील जी, क्या करना चाहिए? ये जो ईसॉप के ज़रिए फ्लैट ले लिया जाता है, आजकल लोगों को मिल भी रहा है, कई हाई प्रोफाइल नौकरियों में, कई बड़ी कंपनियों में, बड़ी पोस्ट में आप जाते हैं तो आपको ईसॉप भी ऑफर किया जाता है, वो निकाल कर कुछ लोग फ्लैट और बिल्डिंग्स, फ्लैट और मकान ले लेते हैं, तो ऐसे में टैक्स के नियम क्या होंगे?
देखिए भैया, बहुत सारे यंगस्टर्स को आजकल कंपनियां ईसॉप जरूर देती हैं उसको पार्ट ऑफ the company बनाने के लिए, और एक इंसेंटिव है उसके लिए। नियम यह है कि ईसॉप पर मैंने बताया था, हमने कई बार डिस्कशन किया है कि ईसॉप पर दो तरह से टैक्स लगता है। पहला टैक्स, जब आपको ईसॉप मिलता है तो आपको सैलरी इनकम का टैक्स मिलता है। मान लीजिए कंपनी की फेयर मार्केट वैल्यू सौ रुपए है और आपको चालीस रुपए में शेयर दे दिया तो साठ रुपए आपकी सैलरी से इनकम मानी जाती है। अब आपने सौ रुपए का शेयर पांच सौ में बेच दिया बाद में, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको कम से कम दो साल के लिए उसको होल्ड करना है। दो साल के लिए, अगर दो साल से पहले बेच देंगे तो आपको कैपिटल गेन में छूट भी नहीं मिलेगी। हाँ, ऑफ कोर्स आप दो साल के बाद शेयर बेचिए, आपने सौ रुपए का शेयर पांच सौ रुपए में बेचा, आपको जो भी कैपिटल गेन हुआ आप उससे फ्लैट ले लीजिए, धारा है फिफ्टी फोर एफ। लेकिन एक तो पूरा कंसिडरेशन आपको लगाना है, एक से ज्यादा फ्लैट आपके पास नहीं होना चाहिए, और तीसरी बात कि आपको दो साल तक, अगले दो अगले तीन साल तक उस फ्लैट को फिर नहीं बेचना।
इस तरीके से आप इन नियमों का ध्यान रखिए अगर आपको ईसॉप के ज़रिए आप कहीं पर निवेश कर रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो। राज बिंद्रा जी का सवाल आया है अमृतसर से। इन्होंने एक मकान पिछले साल बेच दिया था जिनमें जिसमें इन्हें सत्तर लाख का फ़ायदा हुआ था। आ, अभी तक नया मकान नहीं ये खरीद पाए हैं, हालांकि एक बिल्डर को फ्लैट बुक किया है और एडवांस वो दस लाख दे चुके हैं, तो क्या इसमें उन्हें टैक्स की छूट मिल सकती है? काफ़ी लोग ये ये भी करते हैं। राज बिंद्रा जी के सवाल के ज़रिए काफ़ी लोगों को मदद भी होगी इस केस में। क्या करना चाहिए सुनील जी ने?
बिल्कुल, लोग क्या करते हैं कि मान लीजिए आपको सत्तर लाख का फायदा हुआ, आपने एक करोड़ का फ्लैट बुक करवा लीजिए कर के लिए, जैसे राजबिंद्रा जी ने किया है, और दस लाख आपने एडवांस दे दिया।
हाँ
आप सोचते हो कि मैंने को तो छूट मिल जाएगी, नहीं मिलेगी, आपको केवल दस लाख की छूट मिलेगी। कारण यह है कि आपको इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से पहले या तो बिल्डर को पैसा दे दीजिए रिटर्न भरने से पहले, या फिर साठ लाख रुपए आप कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा करवा दीजिए। जब आप कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में जमा करवाएंगे, जब आप नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट उसको देंगे बिल्डर को, तो फिर आपको बैंक परमिट करेगा और आप वहां से पेमेंट करेंगे, अदरवाइज आपको छूट नहीं मिलेगी।
हम्म ठीक है, तो ये है सलाह आपके लिए। जयपुर राजस्थान से सत्यप्रकाश लेठवा जी ने भी सवाल भेजा है। इनकी उम्र पचहत्तर साल है और इन्होंने अपना एक पुश्तैनी घर बेच दिया, सुनील जी जो हम अभी थोड़ी देर पहले बात भी कर रहे थे, और अब वो अपने तीन बेटों के लिए अलग अलग फ्लैट लेना चाहते हैं। आ, उन्हें किसी ने बताया कि एक के बदले तीन मकान लेने पर छूट नहीं मिल सकती है। आप इन्हें क्या सजेस्ट करेंगे? अगर उसी अमाउंट से वो तीन अलग अलग फ्लैट ले रहे हैं तो क्या कोई दिक्कत है, वहाँ पर उनको टैक्स देना पड़ जाएगा?
जैसे हम डिस्कस कर रहे थे पूजा की <laughs> नियम बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। देखिए, सरकार ने कहा था कि एक मकान बेचिए, एक मकान ले लीजिए, एक के बदले आप दो भी नहीं ले सकते थे। दो साल पहले नियम में परिवर्तन किया कि आप एक के बदले दो मकान ले लीजिए, लेकिन दो करोड़ रुपए तक का अगर कैपिटल गेन है तो, और वन वन से लाइफ आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो एक के बदले तीन का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। एक के बदले आप मैक्सिमम दो मकान ले सकते हैं। हाँ, अगर आपने एक ही प्रॉपर्टी खरीदी इसमें फ्लोर्स बने हुए हैं, तो फिर कई ट्रिब्यूनल के नियम है, कई कोर्ट्स ने ऐसा डिसाइड किया है कि आपको छूट मिल जाएगी, वरना नियम दो मकान लेने का ही है, एक के बदले, इससे ज्यादा मकान लेंगे तो आपको छूट नहीं मिलेगी।
बिल्कुल, तो ये भी एक थोड़ा नियम है, जटिल नियम है, कॉम्प्लिकेटेड नियम है, लेकिन इसका आप ध्यान में रखिए क्योंकि अक्सर लोग ऐसा गलती करते हैं कि उनको लगता है कि सेम अमाउंट में तीन घर ले सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इनकम टैक्स के नियम कुछ अलग हैं, यहाँ पर भी समझना ज़रूरी है। चलिए, काफ़ी इस चर्चा के ज़रिए काफ़ी कुछ बातें हमें पता चली हैं। उम्मीद करते हैं कि अगली बार जब आप प्रॉपर्टी खरीद प्रॉपर्टी में निवेश करने जाए, कोई घर खरीदने का प्लान बना रहे हैं, तो ये जो टैक्स के नियम है इनका भी ध्यान आप रखिए, अदरवाइज आपके ऊपर टैक्स का बर्डन भी अच्छा खासा आ सकता है। सुनील जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज अपना कीमती समय हमें देने के लिए, और उम्मीद करते हैं कि अब आप बजट भी आने वाला है तो उसमें भी आपके कुछ आ, इनपुट्स हमें और हमारे दर्शकों को मिलेंगे। इसी नोट के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। नमस्कार।